Modi सरकार के दस सालों में दस बड़े काम, राष्ट्रपति Murmu ने संसद में Report Card पेश कर दिया। Modi सरकार के दस सालों में दस बड़े काम कौन से हैं, इसका Report Card राष्ट्रपति Murmu ने संसद में पेश किया। बता दें कि राष्ट्रपति Draupadi Murmu के अभिभाषण के साथ ही बजट सत्र की आधिकारिक शुरुआत हुई। राष्ट्रपति Draupadi Murmu के अभिभाषण में देश की आर्थिक विकास, बढ़ती सैन्य ताकत और महंगाई पर लगाम समेत आतंकवाद पर प्रहार जैसे कई मुद्दों का जिक्र किया गया। संबोधन की शुरुआत में उन्होंने कहा कि इस नए सदन भवन में ये मेरा पहला संबोधन है। आज की Amrit Kaal की शुरुआत में ये भव्य बन रहा है। बता दें कि संसद के बजट सत्र की शुरुआत राष्ट्रपति Draupadi Murmu ने की। उन्होंने ये बताया कि दस साल की दस बड़ी कामयाबी Modi सरकार की कौन सी है, जिसमें पहले उन्होंने बताई वन रैंक वन पेंशन। कहा कि हमारी सरकार ने one rank one pension scheme लाई है। ये स्कीम लागू होने से लेकर अब तक एक लाख करोड़ रुपए लोगों को मिल चुके हैं। दूसरी बताई कि नए संसद भवन में एक भारत श्रेष्ठ भारत की महक है। Amrit Kaal की शुरुआत में यह भवन बना, यहाँ एक भारत श्रेष्ठ भारत की महक भी है। मुझे पूरा विश्वास है कि इस नए भवन में नीतियों पर सार्थक संवाद होगा, ऐसी नीतियां जो आजादी के Amrit Kaal में विकसित भारत का निर्माण करेगी। तीसरी कहा कि उज्ज्वला योजना पर दो दशमलव पाँच लाख करोड़ रुपए खर्च किए गए। बोला कि सरकार ने उज्ज्वला योजना पर दो दशमलव पाँच लाख करोड़ रुपए खर्च किए और गरीबों को सस्ता राशन देने के लिए बीस लाख करोड़ रुपए खर्च किए। इसके अलावा आयुष्मान योजना से मुफ्त इलाज कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि पहली बार करोड़ों घरों को नल जल योजना से जोड़ा गया। चौथी वो बोली कि पच्चीस करोड़ देशवासी गरीबी से बाहर निकले। हम सभी बचपन से गरीबी हटाओ के नारे सुनते आ रहे हैं, लेकिन अब हम बड़े पैमाने पर गरीबी को दूर होते देख रहे हैं। नीति आयोग के अनुसार मेरी सरकार के एक दशक के कार्यकाल में लगभग पच्चीस करोड़ देशवासी गरीबी से बाहर निकले हैं। पांचवा के सात दशमलव दो प्रतिशत विकास दर। बीता वर्ष भारत के लिए ऐतिहासिक उपलब्धियों से भरा हुआ रहा है। भारत सबसे तेजी से विकसित होती बड़ी अर्थव्यवस्था बना। लगातार दो तिमाही से भारत की विकास दर सात दशमलव पाँच प्रतिशत से ज्यादा रही है। छठा, Ram Mandir निर्माण। Ram Mandir के निर्माण पर राष्ट्रपति Draupadi Murmu ने कहा कि Ram Mandir निर्माण की आशंका सदियों से थी, आज ये भी सच हो चुका है। सातवां, आतंकवाद पर प्रहार। कहा कि जम्मू कश्मीर में आज सुरक्षा का वातावरण है, आज वहां हड़ताल का सन्नाटा नहीं, भीड़भाड़ बाजार की चहल पहल है। आठवां, मिशन Chandrayaan नौवां विकसित भारत के चार स्तंभ, यानी उन्होंने कहा कि विकसित भारत की भव्य इमारत चार स्तंभ पर खड़ी हो सकती है। ये चार स्तंभ युवा शक्ति, नारी शक्ति, किसान शक्ति और गरीब वर्ग है। दसवां और आखिरी उन्होंने कहा कि नारी शक्ति अधिनियम। राष्ट्रपति ने नारी शक्ति वंदन अधिनियम का भी जिक्र किया, कहा कि मेरी सरकार ने लाखों युवाओं को नौकरी दी है। नारी शक्ति अधिनियम से Lok Sabha, Rajya Sabha में महिलाओं का पार्टिसिपेशन बढ़ेगा, ये भी कहा। कहा कि अब अनुच्छेद 370 भी है। फिलहाल राष्ट्रपति Murmu ने Modi सरकार के दस सालों में दस बड़े काम जो हुए वो गिनाए।